नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि क्या भारत में फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो पा रहे हैं। फ्री एंड फेयर इलेक्शन का मतलब स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव हो पा रहे हैं। स्वतंत्र बोले तो भाई यहाँ पर कोई इलीगल एक्टिविटी नहीं हो रही है चुनाव के दौरान। निष्पक्ष बोले तो निष्पक्ष का मतलब है कि हर एक को एक समान अधिकार दिया जा रहा है, किसी को स्पेशल प्रिविलेज या विशेषाधिकार नहीं दिया जा रहा है, यहाँ पर निष्पक्ष चुनाव हो रहे हैं। तो ये सब चीज़ें मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि कुछ चीज़ें आती हैं जो इन सब चीज़ों के ऊपर सवाल खड़े करती है फ्री एंड फेयर इलेक्शन के ऊपर। वो हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करेंगे। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि, कि कैसे फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो सकते हैं और उस दिशा में Election Commission of India को क्या-क्या काम करना चाहिए। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जो भारतीय संविधान के जो संस्थापक थे उन्होंने एक ऐसे भारतीय यानी संसद लोकतंत्र की कल्पना की थी, भारत के जो लोकाचार, पृष्ठभूमि और आवश्यकताओं के लिए सबसे उपयुक्त राज्य व्यवस्था के रूप में हो। और उन्होंने क्या-क्या बनाया था या फिर क्या-क्या उन्होंने कल्पना की थी। उन्होंने देखिए, सबसे बढ़िया चीज़ जो आप देखते हैं हमारे देश के अंदर, जब भी चुनाव होते हैं तो वहाँ पर आप 18 और 18 साल के जो ऊपर के जो लोग होते हैं वो वोट डालते हैं। अब ये कितनी खूबसूरत बात है कि यहाँ पर हर एक पर्सन का जो वोट होता है उसकी वैल्यू कितनी होती है, एक होता है, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, उसका रंग कैसा हो, वो कौन सी कास्ट से आता है, कौन सी कम्युनिटी से आता है, कि, किसी धर्म को फॉलो करता है, कहाँ से आता है, इन सब चीज़ों को भी भाई साहब वो इक्वल हमारे यहाँ दर्जा दिया जाता है। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि हमारे देश के अंदर जो चुनाव कहाँ कहाँ होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा, विधान परिषद, विधानसभा, विधानसभाओं के अंदर जो लोकल बॉडीज होती हैं उनके नगर निगम के लिए, पंचायत के लिए, जिला पंचायत और प्रखंड पंचायत, इन सब सदस्यों के निर्वाचन के साथ साथ राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के पद के निर्वाचन के लिए भी चुनाव करवाए जाते हैं। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें कल्पना की गई थी और ऑब्वियसली ये सब चीज़ें चल भी रही हैं। अभी मुद्दा क्या है, कहाँ चुनौतियाँ आती हैं, अभी हम उसको डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन देखिए, मौजूदा चुनाव प्रणाली को हम देखें तो काफ़ी सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। स्वतंत्र और निष्पक्ष प्रकृति के बारे में ये हमारे अंदर डाउट पैदा करती है, इसलिए जरूरी है कि इन मुद्दों को सावधानी पूर्वक जांच की जाए और इन सब का सॉल्यूशन जो है वो निकाला जाए। खैर, हम उन सोल्यू उनके ऊपर जो प्रॉब्लम है उनके ऊपर जाने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे संविधान के अंदर जो इलेक्शन से रिलेटेड है थोड़े बहुत आर्टिकल हम उनको जान लेते हैं। तो एक आर्टिकल आता है हमारे सामने 326, जिसमें ये बोला गया है कि जो लोकसभा है और जो प्रत्येक राज्य की जो विधानसभा में चुनाव जो है वो कैसे किए, कैसे किस आधार पर कराए जाएंगे, वयस्क मताधिकार के आधार पर, यानी कि एडल्ट फ्रेंचाइज, मतलब कि जिसकी एज जो है वो 18 और 18 से ऊपर है तो भैया वो चुनाव के अंदर वोट डाल सकते हैं अपने। फिर वहीं आर्टिकल 324 बोलता है कि इसके अनुसार कि जो निर्वाचनों के लिए जो एक मतदाता सूची तैयार करना हो या फिर चुनाव का संचालन करना हो, उसको मतलब कि कंट्रोल करना हो, ये सब कौन करेगा? ये सब करेगा इलेक्शन कमीशन। इसके अंदर इसकी पावर होगी। फिर यहाँ पर आता है हमारे सामने आर्टिकल 243 के के और आर्टिकल 243 जेड ए के तहत, जिसमें स्थानीय निकायों के लिए यानी कि जिसमें पंचायत आ गई, नगर निगम आ गए, उनके जो चुनाव की जिम्मेदारी होगी वो कौन लेगा? वो राज्य चुनाव आयोग पर होगी। ऊपर वाले कौन होगा? Election commission of India. ध्यान रखना, जो लोकसभा, राज्यसभा, इवन राज्यों के अंदर जो चुनाव होते हैं उनका भी क्या होता है कि कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ India के द्वारा ये काम करवाया जाता है। फिर हम बात करते हैं इलेक्शन आर्टिकल 328 राज्य के विधानमंडल को ऐसे विधानमंडल के चुनाव के संबंध में प्रावधान करने की शक्ति प्रदान करता है। तो ये हो गए हमारे सामने कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। फिर हम बात करते हैं निर्वाचन आयोग की शक्तियों और उनकी जिम्मेदारी। इलेक्शन कमीशन ऑफ India की हमने जो बात करी, उसकी जो पावर्स हैं उनके ऊपर हम आते हैं। देखिए, एक आप परिसीमन सुनते होंगे। परिसीमन के अंदर क्या होता है, जो कॉन्स्टिट्यूंसीज होती हैं इलेक्शन की, भाई यहाँ पर मान ले कि एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, इसके अंदर वोटर्स की संख्या ज़्यादा होगी तो यहाँ पर एक और कॉन्स्टिट्यूंसी बनाई जाएगी। ये काम कौन करेगा? ये इलेक्शन कमीशन ऑफ India करेगा। तो एक निर्वाचन क्षेत्रों की जो क्षेत्रीय सीमा का जो निर्धारण है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ India के द्वारा किया जाता है। साथ ही साथ जो वोटर्स लिस्ट है उसको तैयार करना, समय समय पर उस पर अपडेट करना, भाई रजिस्ट्रेशन की हुई है उनको इसके अंदर शामिल करना, ये सब काम इलेक्शन कमीशन ऑफ India का होता है। इसके साथ ही साथ चुनावों के कार्यक्रम, उनकी डेट है उनको निकालना, साथ ही साथ नामांकन जो पत्र हैं उनकी जांच करना, विभिन्न जो राजनीतिक दल हैं उनको मान्यता प्रदान करना, उन्हें चुनाव चिन्ह जो है वो ये सब देना, इसका काम होता है। चुनाव के बाद संसद और राज्य विधानमंडल के जो मौजूदा सदस्यों की अयोग्यता, भाई होता है ना कि भाई इसने गलत तरीका लगाकर चुनाव जीता है तो उसकी अयोग्यता, भाई ये तो इस लायक ही नहीं है यहाँ पर ये चुनाव लड़ सके, उसकी अयोग्यता के मामलों के पास जो ये आयोग है उसके पास ये सलाहकारी क्षेत्राधिकार भी है। और आवश्यकता पड़ने पर आपने सुना होगा उपचुनाव होते हैं, तो ये उपचुनाव कौन कराता है? ये इलेक्शन कमीशन ऑफ India ही करवाता है। तो ये सब चीज़ें जो है इसकी पावर हो गई। अब बात करते हैं कि जो चुनौतियां हैं वो कहाँ आती हैं हमारे सामने स्वतंत्र और निष्पक्ष को लेकर। तो यहाँ पर आता है हमारे सामने जो मतदाता हैं उनकी जो एक डिसीजन मेकिंग पावर है उसको कहीं ना कहीं बदलने की कोशिश की जा रही है। कैसे वो कोशिश की जा रही है? तो देखिए, आपने फ्रीबीज सुना होगा, फ्रीबीज, इरेशनल फ्रीबीज यानी अतार्किक मुफ्त उपहार, मतलब हम आपको ये दे देंगे, अगर हम जीत कर आए तो आप आपके राज्य के अंदर हम ये सब लागू कर देंगे, जो सब चीज़ें की जाती हैं, एक फ्रीबीज आता है। अब देखिए ये जो फ्रीबीज है ये बहुत ज़्यादा प्रभाव डालती है मतदाताओं की सोच के ऊपर, खासकर जो वंचित समूह है उन मतदाताओं को, उनको पक्षपाती बना देता है, क्योंकि ऐसे जो मुफ्त उपहार है उन्हें प्रभावित कर सकते हैं और अपने प्रतिनिधियों की चुनने की जो उनकी सूचना संपन्न निर्णय है, भाई उनका जो डिसीजन मेकिंग पावर है उसको प्रभावित करते हैं। वो सोचते हैं यार हमें ये मुफ्त उपहार मिल रहा है या फिर मुफ्त सेवा जो हमें मिल रही है यहाँ पर ये ज़्यादा अच्छी है, भले ही इसके बदले कोई भी चुनकर वहाँ पर आ जाए, वो ये सब चीज़ें नहीं देखेंगे। तो सबसे बड़ा एक इशू हमारे सामने आता है ये फ्रीबीज को लेकर। फिर हमारे सामने आता है स्वतंत्र कर्मचारी की कमी, लैक ऑफ इंडिपेंडेंट स्टाफ। देखिए Election Commission of India के पास खुद का कोई स्टाफ तो है नहीं, अब इसलिए जब भी चुनाव होते हैं तो इनको जो कर्मियों की जरूरत होती है वो कहाँ से लेंगे, या तो केंद्र सरकार से लेंगे या फिर राज्य सरकार से लेंगे, इन्हीं पर इनको निर्भर रहना पड़ता है। जिसके कारण क्या होता है कि जो प्रशासनिक कर्मचारी ही सामान्य प्रशासन के साथ साथ चुनावी प्रशासन के लिए भी जिम्मेदार होते हैं। अब देखिए एक ही व्यक्ति, भाई आपने स्टेट से ही ले लिया उस इंसान को, स्टेट से ही ले लिया, मतलब कि आपने स्टेट से हेल्प ली कि हमें चुनाव कराने हैं तो आप अपना फोर्स भेज दीजिए, उस स्टेट ने अपनी फोर्स भेज दी। अब वहां पर काम तो उसी को करना है, उसी स्टेट में करना है, तो कहीं ना कहीं यह सवाल खड़ी करती है निष्पक्षता के ऊपर। तो ये हमारे सामने आता है। फिर हमारे सामने आता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, आदर्श आचार संहिता। इसको कहीं ना कहीं सही से लागू नहीं किया जा रहा और इसके ऊपर Election Commission of India की जो शक्तियां हैं उनके बारे में स्पष्टता का अभाव है। बताया ही नहीं गया कि ये model of conduct, model code of conduct जो Election Commission of India कैसे लागू करेगी, इसके पास क्या-क्या पावर है इसके लिए, ये सब चीज़ें आती हैं हमारे सामने। फिर आता है हमारे सामने Booth Capturing. आपने सुना होगा, आपने मूवीज़ के अंदर भी ऐसा देखा होगा कि भाई जाते हैं लोग पुरानी पुरानी मूवीज़ के अंदर, वो फेक, पहले तो आज की डेट में तो हम ईवीएम देखते हैं, ईवीएम चलती है ना, इलेक्ट्रॉनिक मशीन चलती है, तो ईवीएम के अंदर तो बटन दबाना होता है, वोट डल जाता है। पहले क्या होता था, पर्ची डलती थी, एक डब्बा होता था उसके अंदर पर्ची डलती थी, तो हमने देखा होगा मूवीज़ के अंदर वो बूथ कैप्चर कर लेते थे और आते हैं गुंडे, उसके अंदर क्या करते हैं, अपनी मर्जी से वो ठप्पा लगाते हैं और इसके अंदर बूथ के अंदर डालते रहते हैं। अब तो ये सब चीज़ें हमें भी देखने को मिलती हैं। देखिए राजनीतिक, राजनीतिक नैतिकता के मान को में जो गिरावट के कारण हमने देखा है कि भाई कौन करवाएगा Booth Capturing, जो बहुत ज़्यादा नीचे गिर चुका होगा, एथिकल वैल्यू उसके पास होगी ही नहीं, तो ये सामने आता है। वो किसी पार्टी के वफादार भी हो सकते हैं, भाड़े के अपराधी भी हो सकते हैं जो मतदान केंद्र पर कब्जा कर लेते हैं और वैध मतदाताओं के बदले स्वयं मतदान करने लगते हैं ताकि जो किसी विशेष उम्मीदवार को वो उसकी जीत सुनिश्चित करवा सके। तो एक ये Booth Capturing. फिर इसके बाद जो सबसे बड़ा जो मुझे लगता है जो प्रभावित करता है हमारे जो निष्पक्ष और स्वतंत्र इलेक्शन को, वो है सोशल मीडिया का राजनीतिकरण। आपने देखा होगा कि आज की डेट में लोग अब ट्विटर पे बात कर लो, फेसबुक पे बात कर लो, यूट्यूब पे बात कर लो, सोशल मीडिया कहीं ना कहीं प्रभावित करता है। लोकतंत्र की मुद्रा है। हम मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उनके ऊपर बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन बात करो। लेकिन अब आज देखेंगे ना कि आज की डेट में एक इको चैम्बर बन गया। इको चैम्बर का मतलब ये ऐसा है कि आप किसी पार्टी के खिलाफ हैं तो बस आप उसके खिलाफ ही रहेंगे, आप उसकी कोई अच्छी बात नहीं करेंगे। या आप किसी पार्टी के समर्थन में हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ उसका समर्थन ही सुनना चाहेंगे, आप उसकी कोई बुराई नहीं सुनना चाहेंगे। ऐसा नहीं है कि हर इंसान जो है वो परफेक्ट होगा, हर पार्टी जो है वो परफेक्ट होगी, बेशक उसके अंदर कमियां होंगी, परफेक्शन के स्थान पर तो कोई भी नहीं पहुंच सकता। तो यहाँ पर जिसके अंदर कमियां हैं ऑब्वियसली उसको बाहर लाया जाए, उसके बारे में बात की जाए, लेकिन ऐसा नहीं होता। हम देखते हैं कि अगर किसी के बारे में हमने बात कर ली, कोई पार्टी के समर्थक है, उसके बारे में हमने थोड़ा बहुत भी खिलाफ बोल दिया तो लोग ट्रोलिंग स्टार्ट कर देते हैं, लोग गालियाँ देना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये सब चीज़ें हमें देखने मिलती हैं। तो कहीं ना कहीं इसको रेगुलेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और ऑब्वियसली हम देखते हैं कि कैसे सोशल मीडिया पर चलने वाले राजनीतिक अभियान कभी-कभी देश के विभिन्न हिस्सों हिस्सों के अंदर जो धार्मिक सामाजिक तनाव पैदा कर देते हैं और फिर वो निष्पक्ष चुनाव की प्रक्रिया पर कितना ज़्यादा प्रभाव डालते हैं। ऑब्वियसली इस चीज़ का बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। फिर हमारे सामने आता है, ये भी मुझे बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट लगा, पीडब्ल्यूडी। जे आप देखते हैं कि पर्सन विद डिसेबिलिटी वो कितनी ज़्यादा एक मुसीबत का सामना करना करते हैं जब भी वो अपना वोट डालने जाते हैं, क्योंकि उनको वो इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं मिलता है कि वो अपना मोट, म, जो वोट है वो डाल पाए, मत डाल पाए, जिससे वो जा ही नहीं पाते। तो यहाँ पर क्या Election Commission of India को ये काम करना चाहिए कि जो पीडब्ल्यूडी है इनके लिए वो ऐसी सुविधाएं जो है वो उपलब्ध कराएं ताकि अपना वोट डाल सकें। अब यहाँ पर आते हैं कि क्या भारत सरकार ने कुछ भी ऐसा नहीं किया कि ये सब चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, कुछ भी उनकी पहल नहीं है। ऑब्वियसली उन्होंने पहल कर रखी है। देखिए, एक व्यवस्थित मतदाता शिक्षा और चुनावी भागीदारी होगी हमारे सामने, ये एक आदर्श मतदान केंद्र, मॉडल पोलिंग स्टेशन, ये भारत सरकार की पहल है। फिर राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर सुगम चुनाव के लिए एक समिति, ये भारत सरकार की पहल हो गई। मतदाता सत्यापन कार्यक्रम हो गया। एक सीविजिल ऐप जो है वो चलाई जाती है, जिसमें क्या होता है कि जिसने मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन किया तो उसकी रिपोर्ट आप कर सकते हैं। फिर एक मतदाता हेल्पलाइन ऐप भी है जिसमें रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए किया गया है। फिर एक दिव्यांग सारथी और दिव्यांग डोली भी है। तो ये सब चीज़ें जो है वो चलाई गई हैं भारत निर्वाचन आयोग की हाल ही में कुछ प्रमुख पहलें हमारे सामने आती हैं। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, आगे की राह तो ये हो सकती है कि चुनावों का लोकतंत्रीकरण। देखिए, लोकतंत्र में सभी दलों के लिए समानता की मांग की जाती है और स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव उन अवसरों की सुनिश्चित करते हैं। आप ऑब्वियसली आप समानता कैसे रखेंगे? हर एक को आप स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव दिलाकर ही। यह सुनिश्चित करने के लिए कि अल्पसंख्यक राजनीतिक अभियानों पर भी उनका विशेष ध्यान दिया जाए। राजनीतिक उद्देश्य हेतु सोशल मीडिया का जो उपयोग हम देखते हैं उसके ऊपर कठोर हमें मानदंड स्थापित करने होंगे। ऑब्वियसली गवर्नमेंट ने वो किए भी हैं, हम देखते भी हैं वो सब चीज़ें। भारतीय निर्वाचन आयोग को यह सुनिश्चित करने के लिए कि हम देखते हैं कि जो सत्तारूढ़ जो पार्टी होती है वो ऐसा अपनी पावर का यूज़ ना कर पाए इलेक्शन के अंदर, जो भी दूसरी पार्टी है ऑब्वियसली अपोजिशन के अंदर पार्टी है, तो उनको वो कोई लाभ मिल जाए, मतलब कि सत्तारूढ़ पार्टी को कोई लाभ मिल जाए, ऐसा ना हो पाए। ये सब चीज़ें ध्यान रखनी होगी Election Commission of India को। राष्ट्रीय कानूनों के अनुरूप चुनावी अभियानों के संदर्भ में व्यक्तिगत जो डेटा होता है, जो पर्सनल डेटा है, आज की डेट में आप जो मेन मनी जो आप समझते हैं ना, वो क्या है? पैसा ही ये ही है, डेटा ही पैसा है। मतलब आपने सोचा होगा मेरे पास दो हज़ार रुपये आ जाएं तो, या फिर बीस लाख रुपए आ जाएं, मैं पता नहीं क्या कर लूँ। भाई साहब जिसके पास पर्सनल डेटा है ना हर इंसान का, तो वो सोचिए वो क्या कर सकते हैं। उसको हर इंसान की सोच पता है कि वो किस पार्टी को फॉलो करता है, उसकी सोच क्या है, उसको क्या-क्या चीज़ें दिखानी चाहिए ताकि वो अपनी सोच बदल सके। तो जो ये पर्सनल डेटा है इसके उपयोग पर नियंत्रण करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। कोई भी, भी मतदाता मताधिकार के वंचित न हो। ये मैंने जैसे आप लोगों को बताया पीडब्ल्यूडी जैसे हो गए, तो उनको जो चुनाव क्षेत्र है या चुनाव में जहाँ पर वोट डलते हैं तो वहाँ तक कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए कि जो दिव्यांगजन है वो वहाँ तक आसान से आसानी से पहुँच पाएँ और अपना मत वहाँ पर वो दे पाएँ। अब मतदाता जागरूकता, ये मैं ये कह सकता हूँ ये Election Commission of India नहीं कर सकता, ये गवर्नमेंट खुद नहीं कर सकती, ये कर सकते हो आप। कैसे? देखिए, मुफ्त उपहारों के वितरण को रोकने या उन्हें स्वीकृति, भाई आप ही आप रोक सकते हो, आप ही उन्हें एक्सेप्ट कर सकते हो। ये पावर किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ मतदाताओं के पास है, जो वोटर्स हैं उनके पास है। उनको ये देखना होगा कि उन्हें क्या दिया जा रहा है, इरेशनल प्रॉमिस उनके साथ किए जा रहे हैं। जैसे कि कोई भी आपको फ्री में लाइट देने की बात करते हैं तो आप सोचिए उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इकोनॉमिक पे क्या प्रभाव पड़ेगा और वो चीज़ आ कहाँ से रही है। तो ये सब चीज़ें देखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस, इसके लिए मतदाता वर्ग की ओर शाश्वत सतर्कता की आवश्यकता है। एक आदर्श आचार संहिता होगी। देखिए, आदर्श आचार संहिता यानी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, इसको सही से लागू करने की ज़रूरत है ताकि जो पार्टीज हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जो कैंडिडेट हैं, उनको एक सही से गाइडेंस मिल सके यहाँ पर। फिर एक हमारे सामने चुनाव सुधार पर एक रिपोर्ट आई थी, 255वीं रिपोर्ट, जिसमें यह बोला गया था जैसे लोकसभा और राज्यसभा के लिए एक सचिवालय होता है, उसी तरह पर भारतीय निर्वाचन आयोग के लिए भी एक, एक स्वतंत्र और एक स्थायी सचिवालय भी प्रदान किया जाए, मतलब एक अलग से सचिवालय इनके लिए बनाया जाए। और साथ ही साथ जो राज्य निर्वाचन आयोग है उनके लिए भी वहां पर एक अलग से सचिवालय बनाने की बात बोली गई थी। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जो चुनौतियां हैं वो क्या हैं, कैसे इन सब चुनौतियों को दूर किया जा सकता है और कैसे भारत के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन को और ज़्यादा प्रभावी ढंग से लागू किया जा सकता है।
तो यहाँ पर अगर आप लोगों को चीज़ें समझ में आई हैं तो मुझे कैसे समझा सकते हैं? ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कमेंट सेक्शन ओपन है, आपके कोई भी डाउट है तो वहाँ पर आप लिख सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो के जो ये आपको पीडीएफ है, इसकी जो है पीडीएफ आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिला है टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.